दुनिया की नजरें इस वक्त फ्रांस की कैपिटल पेरिस पर टिकी हुई हैं। पेरिस में स्पोर्ट्स जगत का सबसे बड़ा इवेंट ओलंपिक गेम्स का आगाज हो चुका है। 26 जुलाई को ओलंपिक गेम्स की शुरुआत होने के बाद पूरे पेरिस को अभेद किला बना दिया गया है। लेकिन यहाँ गेम्स की शुरुआत होते ही पहले ही दिन एक शर्मनाक घटना को अंजाम दिया गया, जहाँ फुटबॉल की वर्ल्ड चैंपियन टीम और हाल ही में कोपा अमेरिका कप को अपने नाम करने वाली Argentina की टीम के साथ सरेआम मैदान में मैच के दौरान लूटपाट देखने को मिली। ओलंपिक गेम्स के तहत खेले गए मैच में Argentina का सामना Morocco के साथ हुआ। इस मैच में Morocco ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए दो गोल करके Argentina पर दो शून्य की लीड ले ली। लेकिन इसके बाद दोस्तों ओलंपिक की दो बार की गोल्ड मेडलिस्ट टीम Argentina ने जबरदस्त कमबैक करते हुए दो गोल दागे और मैच दो दो की बराबरी पर आ गया। इसके साथ ही वहां मैच देखने आए Morocco के फैंस ने हंगामा शुरू कर दिया। Morocco के फैंस अचानक ही Argentina के प्लेयर्स पर पानी की बोतल को फेंकने लगे और मैदान में आ उतरे, जिसके बाद मैच को बंद किया गया। सिक्योरिटी ने पूरे स्टेडियम को खाली करा, लेकिन Morocco के फैंस ने Argentina के डगआउट में लूटपाट की, जहां प्लेयर्स की घड़ी लूटने का भी आरोप लगा है। मैच के बाद बिना दर्शकों को पूरा कराया गया और जहां Argentina के दूसरे गोल को ऑफ साइड करार देते हुए नहीं माना गया, जिससे Argentina मैच को दो एक से हार गई। लेकिन इसके साथ ही अब ओलंपिक कमेटी और फ्रांस के ओलंपिक संघ पर सवाल खड़े होने लगे हैं। इस मैच को लेकर आपका क्या कुछ कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।